हलो एवरिवान, आज हम क्या करेंगे इंग्लिश, इंग्लिश में क्लास वर्क, क्लास वर्क में A2P, small A2P, हमारा small letter कहां तक हुआ है, P तक हुआ है, तो आज हम A से P पूरा sequence में small letter में लिखेंगे, capital letter तो आपको आते हैं, फिर एक बार जब पूरा ABCD खतम होगा, तब capital small 7 में लिखेंगे, आज हम सिर्प small letter को repeat कर रहे हैं, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, A, A कहां से लिखेंगे, यहां से blue line से, S से, small A, B, B कहां से शुरू होगा, red line से, उपर से red line से क्या लिखेंगे, B, B के बाद small C, small C भी blue line में आएगा, फिर D, D कैसे बनाएंगे, ऐसे, उल्टा B तो हो गया, D, A, B, C, D, फिर E, F, G, H, ऐसे, पूरे small letter ही हम लिखेंगे, H, इसके बाद क्या आता है, I, वो भी blue line में, J, J भी blue line से ही सुरू होगा, K, K red line से सुरू होगा, और blue line तक करेंगे, ऐसे, small K, I, J, K, L, L मतलब standing line, ऐसे, L, M, N, O, P, हो गया हमारा A to P, ऐसे ही हम, चार की sequence में लिखेंगे, 4, 4 लिखेंगे, हमारे 20 letters हुए है, 16 letters हुए है, 4, 4, 4, 4, S, लिखेंगे, A, B, C, दी पूरा A से P तक, ठीक है, ऐसे ही एक बार हम classwork में लिखेंगे, और एक बार फिर से यहां पर homework में लिखेंगे, ठीक है, थेंगे, तेंक यू